मायवती भारतिय लोक तंद्र का एक चमत कार और करोडो दलितों के लिए स्वाब इमान की हुंकार मायवती का नाम लिए बिना भारतिय राजनेती की थ्यास पूरा नहीं हो सकता दिल्ली की तंगलियों से निकलिये किवा दलित महिला ने अपने बलबूते राजभवन तक का सफर तै किया देश की पहली दलित महिला मुख्यमंतरी बनी हर विरोध सहा मनुवादियों की गालिया खाई सियासत के दाव पेच देखे कभी इंकाउंटर होने से बाल बाल वची तो कभी जान लेवा हमले से लेकिन मायवती किसी चटान की तरह खड़ी रही चलिये मेरे साथ मैं हूँ सुमिछ चोहान और आज मैं आपको बता रहा हूँ मायवती की जिंदगी के सफर की पूरी दास्ता, मायवती की 25 अनसुनी कहानिया और ऐसी कई कहानिया जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी मायवती का जन्न दिल्ली के इंद्रपूरी लाके में 15 जनवरी 1956 को हुआ था 1975 में मायवती ने दिल्ली उनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस और एकॉनोमिक्स में बी ए की डिग्री हासिल की उसके बाद उन्होंने बी एड की पढ़ाई की और बतोर टीचर काम करते हुए डी उ से अपनी अलिलबी की डिग्री भी हासिल की मायवती UPSC के परिक्षा पास करे काईयस अफसर बना चाती थी और उसके लिए तैयारी भी कर रही थी लेकिन मानेवर कांशीराम साहब के कहने पर मायवती ने अपना घर और सपना दोनों छोड़ दिये मायवती और मानेवर कांशी राम की पहली मुलाकात की कहानी भी बेहत दिल्चस्प है 1977 की एक सर्द रात में मानेवर कांशी राम दिल्ली के इंदरपुरी इलाके में प्रभु दयाल जी के घर पहुंचे थे मायवती उस समय लालटेन की रोश्णी में पढ़ाई कर रही थी मानेवर ने उनसे पूछा तुम क्या बनना चाहती हो इस पर मायवती ने कहा मैं आईएस अफसर बनना चाहती हूँ ताकि अपने समाज के लिए कुछ कर सकूँ मायवती की इस जवाब पर काशिराम साहब ने कहा मैं तुम्हे उस मुकाम पर ले जाऊंगा जहां दरजनो आईएस अफसर तुमारे सामने लाइन लगा कर खड़े होंगे तुम तै कर लो तुमें क्या बनना है दरसल इस मुलाकात से एक दिन पहले मायवती दिल्ली के कॉंस्ट्यूशन क्लब में भाशन दे रही थी मायवती ने मन से ही कॉंग्रेसी नेता राज नारायन को दलितों को बार बार हरीजन कहने पर बुरी तरह लताड़ा था 21 साल की लड़की का ऐसा रुख देखकर ही मान्यवर काशिराम साहब मायवती से काफी प्रभावित हुए थे मायवती के पिता प्रभु दयाल पोस्ट ओफिस में कलर थे और वो चाते थे कि उनकी बेटी पड़ लिकर आईएस बने लेकिन जब मायवती ने काशिराम जी के साथ जाने का नेने लिया तो प्रभु दयाल जी काफी दुखी हुए उन्होंने ये तक कह दिया कि अगर ये रास्ता चुनना है तो मायवती को घर छोड़ना पड़ेगा इस कठोर फैसले के बाद मायवती ने घर छोड़ दिया और मानेवर काशिराम साहब के साथ वो चल पड़ी सियासत के उस सफर पर जिसका सपना देखना भी भारत के दरीतों के लिए किसी मुश्किल से कम नहीं था मानेवर काशिराम साहब रणनीती बनाने में माहिर थे तो मायवती एक तेज तर्रार वक्ता थी उनकी भाशन शैली ऐसी थी कि सुनने वाले जो उस से भर जाते थे मायवती और काशिराम की जोड़ी ने बड़ी तेजी से संगठन का विस्तार किया और अपने सियासी सपने को पूरा करने के लिए आबादी के लिहाद से देश के सबसे बड़े सूबे उत्रपरदेश को चुना 1984 में बहुजन समाज पाटी की स्थापना हुई दिली के रामडिला मैदान में मानेवर काशिराम और मायवती ने डेश के बहुजनों की तकदीर बदलने के हुँ कार भरी और इस तरह से मायवती चुनावी राजनीती में पूरी तरह से सक्रिय हो गई इस बारे में मायवती ने कहा था मैंने राजनीती में आने का जो फैसला किया तो मुझे दूसरे नेताओं की तरह राजनीती विरासत में नहीं मिली हमारे परिवार में कोई राजनीती में से नहीं है दूर दूर तक हमारे रिष्टे नातों में भी कोई राजनीती में नहीं है सियासत में कुछ भी आसान नहीं होता और अगर आप भारतिय समाज की जातिय संरचना में सबसे निचले पायदान से उपर उठने की कोशिश करते हैं तो मुश्किले और भी बढ़ जाती हैं मायवती को भी शुरुआत में कई बार हार मिली लेकिन वो रुकी नहीं मायवती ने पहली बार 1984 में केराना से लोग सभा चुनाव लड़ा लेकिन हार गई उसके बाद 1985 में बिजनोर और 1987 में हरीदवार से भी उने हार ही मिली लेकिन 1989 के उप चुनाव में मायवती बिजनोर सीट से चुनाव जीत कर देश की संसत के अंदर पहुँच गई 1989 के आम चुनाव में BSP को 3 और 1991 के चुनाव में 2 सीटे मिली थी गेस्ट हाउस कार्ण में मायवती पर हुए जानलेवा हमले के बारे में तो बहुत से लोग जानते होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक वक्त ऐसा भी आया था जब मायवती का एंकाउंटर होने वाला था दिसंबर 1991 के एक सर्ब सुबह करीब साड़े चार बजे थे यूपे के प्रियाग स्टेशन पर ट्रेन से एक महिला कैदी को नीचे उतारा गया इस तरह से उस महिला कैदी की जान बचपाई जिस महिला को पुलिस वाला मारना चाता था उसका नाम था मायवती मायवती के करीबी रहे सर्वर हुसेन ने इस किस्से के बारे में बताया था दरसल उस दिन मायवती की लखनव हाई कोर्ट में पेशी के बाद एलाबाद की नैनी सेंटरल जेल में वापसी हो रही थी बुलन शहर में मतपत्र देखने को लेकर मायवती और डियम में छीना जप्टी हो गई थी और उसी केस में उन्हें इलाबाद की नैनी सेंट्रल जेल में रखा गया था मायवती एक माहिर वक्ता थी और इस वज़े से बोजन समाज में उनकी लोग प्रियता तेजी से बढ़ती चली गई काशीराम जी के सहयोग से मायवती ने सियासत के दाओं पेच सीखे और 1993 में समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर यूपी में चुनाव लड़ा और सरकार बना ली उस समेक नारा काफी मशूर हुआ था मिले मुलायम काशीराम हवा हो गए जैश्री राम यूपी में गड़बंदन सरकार बनाने के बाद 3 अप्रेल 1994 को मायवती राज्यसभा पहुँच गई उच सदन में बीएसपी की वो पहली सांसत थी 1995 में बीएसपी ने समाजवादी पार्टी से नाता तोड़ लिया और ये मायवती के लिए एक निरनाए एक साल बना मायवती ने कहा कि सपा समर्थक उनकी हत्या करना चाहते थे गैस्टाउस कांड के बारे में मायवती ने कई बार कहा कि वो इस कांड के लिए मुलायम सिंग यादव को कभी माफ नहीं करेंगी भाजपा नेता लाल जी टंडन के कहने पर ब्रहमदत तिवारी ने गैस्टाउस पोच कर मायवती को बचाया था जिसके बाद लाल जी टंडन मायवती के धरम भाई बन गए मायवती ने बाकायदा राकी बांद कर लाल जी के प्रतिय अपना रिष्टा जाहिर किया था कहते हैं बीजेपी और बीजेपी के गड़बंदन में भी लाल जी निरना एक भूमी का निभा रहे थे और मायवती को सीम बनाने में भी उन्होंने मदद की थी 1995 में राजयपाल ने मुलायम सिंग यादव को बाहर का रास्ता दिखा दिया और मायवती बीजेपी की मदद से यूपी की मुख्य मंत्री बन गई सीम की कुर्सी तक पहुंचने वाली वो देश की पहली दलित मैला थी तब देश के प्रदान मंत्री विपी नर्सिमा राव ने इसे लोगतंत्र का चमत्कार कहा था लेकिन उनकी सरकार सिर्फ 4 मइने ही चल पाई बीजेपी ने समर्थन वापस ले लिया और मायवती की पहली सरकार 4 मइने में ही गिर गई मायवती को करीब से जानने वाले लोग ये भी मानते हैं कि बहन जी को समझना काफी मुश्किल है मायवती सियासत की एक मंजी हुई खिलाडी हैं जिनोंने फर्स से आर्स तक का सफर अपनी सूझ भूज और संघर्ष के दम पर तै किया सियासी गुणा भाग में भी मायवती सटीक निशाना लगाती है 1996 में बीएसपी ने यूपी की 425 सीटों पर चुनाव लड़ा लेकिन महद 66 सीट की जीत पाई लेकिन बीजेपी के साथ दूसरी बार गड़ बंदन हुआ और 1997 में मायवती ने दूसरी बार यूपी के मुख्यमंत्री पदकिश पत ली बीजेपी के शर्थ थी कि 6 महीने बाद उनका सीम बनेगा लेकिन 6 महीने पूरे होने के बाद मायवती ने बीजेपी से समर्थन वापस ले लिया बाद में बीजेपी ने किसी तरह अन्य दलों के साथ मिलकर सरकार चलाई 2002 में मायवती ने बीजेपी के साथ मिलकर तीसरी बार यूपी के मुख्यमंत्री की कुर्शी हासिल की लेकिन ताज कोरिडोर केस में वित्तिय गड़बडियो कारोप लगने के बाद मायवती ने साल 2003 में मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया मुलायम सिंग यादव ने बीजेपी के बागियों के साथ मिलकर यूपी में सरकार बना ली साल 2003 में बहुचनों के मर्सिहा मान्यवर काशिराम साहब को ब्रेन स्ट्रोक हो गया लगातार काम करने और यात्राएं करने के कारण उनकी तब्यत बिगड़ती ही जा रही थी रिष्टे को लेकर भी सवाल उठते रहे अक्सर उनके चरितर पर भी दाग लगाने की कोशिश की गई दोनों के बारे में ना जाने कैसी कैसी बाते की गई लेकिन इससे मायवती विचलित नहीं हुई एक इंटर्वियू में मायवती ने इस बारे में पूछे गए सवाल के जवाब में कहा था जब कोई त्याग करके आगे बढ़ता है तो विरोधियों के पास एक ही मुद्दा होता है कैरेक्टर को लेके बदनाम करना मानेवर काशी राम जी को मैं अपना गुरू मानती हूँ और वो मुझे अपना शेश्य मानते है 2001 में मानेवर काशी राम ने मायवती को अपना उत्रादीकारी खोशित किया उन्होंने इस बारे में कहा था मुझे लगा कि अगर इनको आगे बढ़ाने का मोका दिया जाए तो राजनिती में ये काफी आगे बढ़ सकती है राजनिती में बढ़ने की जो खूबिया है वो कुछ खूबिया मुझे इनमे नज़र आई करीब दो साल तक बेश्तर पर रहने के बाद काशिराम जी साल 2006 में चल वसे काशिराम साहब के महापरी निर्वान से मायवती को सबसे बड़ा धक्का लगा लेकिन मायवती अपने सियासी सफर में आगे बढ़ती रही 2007 में मायवती ने वो करिश्मा कर दिखाया जिसकी उमीद शायद ही किसी को थी मायवती ने सोशल इंजिनरिंग की ऐसी करामा दिखाई कि दलित और ब्रहमन वोटर साथ आए और मायवती पूर्ण बहुमत के साथ यूपी की मुख्यमंत्री बन गई मायवती ने बहुजनों को राजनितिक सत्ता में पहुचाने के बाद सामाजिक न्याई की गैरेंटी देने का काम किया उन्होंने यूपी में प्राइवेट सेक्टर में भी दलितों के लिए 30% अतारक्षन लागू कर दिया उन्होंने सबका साथ और सबका विकास फोर्मूले पर अमल किया एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था 2007 में मेरी सरकार बनने से पहले मुलाइन सिन यादों की सरकार थी और उन्होंने भर्तियों पर रोक लगा रखी थी मेरी हुकुमत में मैंने वो बैन हटाया और करीब 30 लाग अपरकास्ट लोगों को नौक री दी 2078 के दोरान मायवती सबसे ज़्यादा इंकम टेक्स देने वालों में 20 वे नमबर पर थी उन्होंने करीब 26 करोड रुपए सिर्फ इंकम टेक्स के तोर पर भरे थे 2001 में उनकी 1 करोड की घोशित आये 2007 में 50 करोड हो गई थी मायवती ने कहा कि ये रकम पार्टी के कार्यकरताओं ने उन्हें बतोर डोनेशन दी थी आयसे अधिक संपती के मामले में CBI ने मायवती के खिलाफ जांच शुरू की और उन्होंने UPA सरकार से समर्थन वापस ले लिया मायवती ने कहा कॉंग्रेस अपनी सरकार बचाने के लिए CBI जैसे उच जांच एजनसी का दुरूपयोग करके मेरे उपर राजनितिक दबाव बनाने की पूरी कोशिश कर रही है मायवती ने अपने चोथे कार्यकाल में बभूजन इतियास को जीवित करने के लिए भी काफी काम किया चाहे नोईडा में दलित प्रेनास थल हो या फिर लखनों का जुक्तरम बीटकर पार्क मायवती ने बभूजन नायक नाइकाओं के सम्मान में एतियास सिक काम कर दिखाया जिन बभूजन नायक नाइकाओं को इतियास में कभी उचित सम्मान नहीं मिला था मायवती ने उनकी शाहंदार प्रतिमाई लगा कर बभूजन समाद से उनका परीचे कराया Statue of Unity को एकता और दलित नाएक नाइकाओं की मूर्तियों को फिजूल खर्च बताने वाले लोग अक्सर मायवती पर हमलावर रहते हैं लेकिन आज उनके काम की तारीफ हर जगे हो रही है जी मैं मुकेश रिशी यहां शूटिंग करने आया हूँ लखनाओ में सीरीज का नाम है तबाइफ और यह पार्क देखने के ले आया हूँ मैं अमरिट कर पार्क देखने आया है बहुत अच्छा बनाया है बहुत खुबसूरत है और बहुत अच्छी सुकरिटी भी लगी एकह्त्म साफ है तो बहुत बहुत शुकामना आए यूपी को इस तरह की खुबसूरत चीज उनके पास है All the best सबसे कहूंगा आईए देखिए Wonderful place कुछ लोगों को सिर्फ मायवती के बनाए पार की नजर आते हैं चाहे नोईडा मेट्रो हो या फिर ताज एक्स्प्रेस वे या गंगा एक्स्प्रेस वे मायवती ने तमाम ऐसे काम कर दिखाए जिने बाकी पार्टिया सिर्फ चुनावी घोशना पत्रों तक ही सीमिद रखती है साल 2012 में भारत का पहला फॉर्मूला वन रेसिंग ट्रेक यानि बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट नोईडा में खुला और मायवती ने अपने हाथों से विजेताओं को ट्रोफी दे करी थी आसरच दिया आज बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट भारत में एफवन रेसिंग का बे ताज बाजशा है इसके अलावा मायवती ने गोतम बुद्ध नगर में महा माया बाली का और बालक इंटर कॉलेज खोले और गोतम बुद युनिवरसिटी जैसा नायाब तोफा दिया नोईडा को श्यांदार अस्पताल भी मिले लेकिन फिर भी कुछ लोगों को सिर्फ और सिर्फ पार्खी नज़र आते हैं मायवती के शाशनकाल में एक सबसे बड़ी खास बात यही रही कि यूपी में अपराद पर लगाम लगी आकड़े बताते हैं कि मायवती ने जब जब यूपी की सियम की कुर्सी समवाली तब तब अपराधी सलाखों के पीछे नज़र आए साथ ही मायवती के शाशनकाल में कभी भी हिंदो मुसलिम दंगे नहीं हुए मायवती ने एक कुशल प्रशास्त की भूमी का निभाई मायवती के हिस्ट्राइल के पीछे भी एक कहानी है एक इंटर्व्य में उन्होंने बताया था दरसल लंबे बाल होने पर मुझे बार-बार उन्हें बांधना पड़ता था मुझे 6-7 जगे जाना पड़ता था तो बार-बार कंगी करके बाल बांधने पड़ते थे और मेरा काफी समय बरबाद होता था इसलिए अपना समय बचाने के लिए मैंने बाल ही कटवा दिये ताकि मेरा वक्त बरबाद ना हो मायवती ने जो करिश्मा 2007 में कर दिखाया था उससे वो 2012 में नहीं दोरा पाई और अखिलेश यादव ने यूपी की सत्ता उनसे चीन ली इसके बाद मायवती राजसवा आ गई लेकिन सहरनपुर हिंसा पर जब उन्हें सदन में अपनी बात तक नहीं रखने दी गई तो उन्होंने राजसवा की सदस्यता से ही इस्तीफा दी दिया अपने शमाज के हितों के बाद में अपने समाज के हितों के बाद उनके हितों के गई प्रोटक्ट नहीं कर सकती इुए कैन आस मेर मायवती ने कहा था कि जब एक दलित की बेटी चार चार बार यूपी की सियम बन सकती है तो देश की पीम क्यों नही बन सकती मायवती को पीम माटीरियल माना जाता रहा है लेकिन उनकी रहा और भी मुश्किल होती जा रही है 24 में जब नरेंद्र मोदी को बीजेपी ने पीम पदकाव में इद्वार घुशित किया तो विपक्षी पार्टिया राहूल गांदी को यूपीय का चैरा बनाने पर राजी नहीं थी ऐसे में सबकी नजरे मायवती पर थी कि उनके नाम पर किसी को दिक्कत नहीं होगी और एक दलित की बेटी नरेंद्र मोदी को टक कर दे सकती है लेकिन बीजेपी ने अकिले ही यूपी की 80 सीटों पर उमिदवार उतारे देश में तीसरे नंबर पर वोट शेर हासिल किया लेकिन एक भी सीट नहीं जीत पाई 2017 के यूपी विधान सबा चुनाओं में भी मायवती की पार्टी बेस पी बुरी तरह हारी और महज 19 सीट ही जीत पाई इसके बाद 2019 के लोगसभा चुनाओं के मद्दे नजर मायवती ने समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव से हाथ मिला लिया यूपी की सियासत में ये किसी चमतकार से कम नहीं था सियासत पर नजर रखने वालों ने कयास लगाए कि अगर यूपी में माग इडबंदन अच्छी सीट जीत गया तो मायवती का पीम बनना लगभगते है मायवती ने गेस्ट आउस कांड का दर्द भी भुला दिया और वो मुलायम सिंग यादव के साथ मंच पर नजर आई लेकिन हाथी और साइकल के साथ आने पर भी नतीजे मन मुताबिक नहीं आए BSP ने सिर्फ 10 सीटे जीती तो SP महज 5 सीट पर ही सिमट गई और एक बार फिर से दोनों पार्टियों के रास्ते अलग-अलग हो गए 15 मार्च 2020 को नोईडा में भीम आर्मी चीफ चंद शेकर आजाद ने आजाद समाज पार्टी का गठन किया UP की दलित राजनीती में ये एक बड़ा दखल है जो मायवती की दलित राजनीती पर असर डाल सकता है लोग मानते हैं कि इससे दलित वोटों का बटवारा हो सकता है लेकिन मायवती अपने हिसाब से ही रणनीती तयार कर रही है Iron Lady के नाम से मशूर मायवती को जानने वाले लोग मानते हैं कि बहनजी के लिए कुछ भी असंभव नहीं है अब मायवती के असली और सबसे मुश्किल परिक्षा 2022 के UP विदानसबा चुनाओं में हुनी है मायवती एक ऐसा किर्दार हैं जिनकी शक्सियत का अंदाजा सिर्फ चुनाओी नतीजों के अधार पर नहीं लगाया जा सकता ये उनके व्यक्तित्व को कम आगने जैसा होगा लेकिन ये भी सच है कि सियासत में नतीजों से बढ़ कर कुछ नहीं होता अगर मायवती 2022 के यूपे विदानसभा चुनाओं में कोई चमतकार कर दिखाती हैं तो निश्य तोर पर भारत की दल्क राचंजी का भविश्य एक बार फिर से मायवती के बरों से ही तै होगा अगर ये विडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें बेल आइकन दबाए और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को भी जरूर लाइक करें इसके लावा आप हमें इस्ट्राग्राम और ट्विटर पर भी फोलो कर सकते हैं अगर आप अमेड करवादी पत्रकारिता को आगे बढ़ाना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई जानकारी पर हमारी आर्थिक मदब भी कर सकते हैं मैं हूं सुमिछ चोहान और इस वीडियो को बनाने में मदद कर रहे हैं मेरे सयोगी अन्शो और अज्रा परवीन जै भीम जै भारत